प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को class 4 रिमझिम का पहला पाठ मन के भोले-भाले बादल, इसका मैं फुल Explanation करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं class 4 रिमझिम का सारा वीडियो बना चुकी हूँ, फुल Explanation, समरी और क्वेश्चन आंसर। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं बच्चों, मन के भोले-भाले बादल। तो इसमें कवि बादल को भोले भाले कह रहे हैं। भोले भाले किसको कहा जाता है बच्चों? जो बहुत ही सीधे साधे होते हैं उसको भोले भाले कहा जाता है। तो इस कविता में कवि बादल को भोले भाले कह रहे हैं। तो बादल देखिएगा अनेक रूप बदलते हैं। जब बच्चों आप आंगन में, खुले आंगन में या छत पे आप जा कर के बादल को गौर से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, तो बादल में देखेंगे कि अनेक तरह के रूप दिखाई देते हैं। कभी तो लगेंगे कि परी जैसा कुछ उड़ रहा है, कभी ऐसा लगेगा कि हाथी जैसा सूंड उठाए हुए है, कभी लगेगा कि ऊंट के जैसे जो है कुबर वाले हैं। ऊंट का पीठ जो होता है ना ऊंचा होता है, उसी को कुबर बोला जाता है। तो उस तरह से कभी ऐसा लगेगा कि जोकर जो होता है, जिसका पेट फूला होता है, बड़ा बड़ा पेट वाला जो जोकर होता है, जो सबको हंसाते हैं, तो उस तरह का दृश्य दिखाई देता है। तो कभी जब बादल को देखे तो उसमें उनको अनेक तरह का रूप दिखाई दिया। तो बच्चों, आप लोगों के कविता में कवि इसी बात का जिक्र कर रहे हैं कि बादल का कितना रूप होता है, बादल किस तरह से दिखाई देते हैं, कितने रूप उन, जब बादल को आप देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि बहुत तरह का रूप आपको दिखाई देगा और बहुत ही सुंदर दृश्य लगता है। तो पाठ शुरू करते हैं बच्चों, मन के भोले-भाले बादल। झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ ऊँटों से कुबर वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। आपस में टकराते रह रह शेरों से मतवाले बादल। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर झर बरसाते पानी। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। रह रह कर छत पर आ जाते, फिर चुपके उड़ जाते बादल। कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते, फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले-भाले बादल। तो देखिए इनके कवि कौन है बच्चों? कल्पनाथ सिंह जी हैं। बहुत ही सुंदर कविता है। तो मैं अभी आपको अर्थ सहित पढ़ाऊंगी कविता में कवि क्या कहना चाहते हैं। तो झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले। तो कवि जो है बादल को क्या कह रहे हैं कि बादल का बाल कैसा है? झब्बड़ झब्बड़ बाल है, मतलब बहुत ही सुंदर करली करली बाल होता है ना किसी का, बच्चों देखे होंगे, बहुत ही घना बाल होता है और करली करली घुमावदार बाल होता है। तो कवि कह रहे हैं कि बादल का जो बाल है कैसा है? झब्बड़ झब्बड़ मतलब करली करली बाल है, बहुत ही सुंदर बाल है। और गुब्बारे से गालों वाले, और बादल का गाल कैसा लग रहा है? ऐसा लग रहा है कि जैसे गुब्बारे फूले फूले दिखते हैं, उस तरह से बादल का गाल है। लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल, और बादल क्या करते हैं? आसमान में दौड़ लगाते हैं। देखते होंगे बच्चों, जब हवा चलती है तो ऐसा लगेगा कि आप बादल की तरफ देखेंगे तो बादल आपको दौड़ते हुए नजर आएंगे, लगता है इधर से उधर बादल दौड़ रहा है। झूम झूम कर काले बादल, और झूमते हुए नजर आते हैं, बहुत ही सुंदर झूम झूम कर बादल जो है इधर से उधर दौड़ लगाते हैं। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए। तो कुछ जो है जैसे जोकर होता है ना, देखिए बच्चों साइड में लेफ्ट साइड में दिया गया है जोकर का किस तरह से पेट फूला हुआ है, तो इस तरह से है। कभी बादल कैसा रूप में उपस्थित होता है, ऐसा लगता है कि उसका जोकर बादल का जो है पेट फूला फूला है जोकर के जैसे। और कुछ हाथी से सूंड उठाए, और कुछ जो है ऐसा लगता है कि जैसे सूंड उठाए हुए हाथी है, उस तरह से बादल अपना रूप धारण कर लेता है। कुछ ऊँटों से कुबर वा कुबर वाले, और कुछ बादल ऐसे दिखाई देता है, कभी-कभी बादल को देखेंगे तो कहीं-कहीं ऐसा दिखाई देगा कि जैसे लगेगा कि कुबर वाले जो ऊँट होते हैं ना, ऊंची पीठ वाले, उसी तरह का दृश्य दिखाई देता है। और कुछ पड़ियों से पंख लगाए, और कुछ बादल तो देखिए बच्चों सबसे ऊपर में लेफ्ट साइड में दिया है किस तरह से पड़ियाँ जो है पंख लगाकर उड़ रही हैं, तो उस तरह से कभी-कभी जो है बादल बन जाता है, पड़ियों के जैसे पंख लगाकर उड़ने लगता है। आपस में टकराते रह रह शेरों से मतवाले बादल, और कभी-कभी देखेंगे कि जब बारिश होगी तो क्या होता है, आपस में टकराते हैं बादल, जब टकराते हैं तो बहुत ही सुंदर दृश्य उपस्थित हो जाता है। और शेरों से मतवाले वाला बादल, और कभी-कभी बादल कैसे हो जाते हैं, जैसे शेर मतवाले जैसे मदमस्त होकर चलते हैं ना, उसको किसी तरह किसी का डर भय नहीं होता है, क्योंकि शेर जो होता है अपने आप को समझता है कि मैं ही बहुत ताकतवर हूँ, तो उसी तरह बादल जो है मतवाले होकर इधर उधर घूमते हैं। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, और कुछ बादल ऐसा दिखाई देता है कि लगता है जैसे कि तूफान आने वाली है, आप देखेंगे ना बादल को तो काले काले बादल, ऐसा लग रहा है, लगता है कि हवा में लोगों को उड़ा देगा। इस तरह से तूफानी बादल का अलग ही रूप रहता है, विकराल रूप रहता है। काले काले बादल आ जाते हैं तो तूफानी बादल अलग ही तरह का दृश्य उपस्थित करते हैं। और कुछ रह रह करते शैतानी, और कुछ बादल जो हैं वो क्या करते हैं, रह रह कर शैतानी करते हैं। कैसा शैतानी करते हैं तो कुछ अपने थैलों में छुप के झरझर झर बरसाते पानी। तो क्या करते हैं बादल, कभी कह रहे हैं कि बादल के पास ऐसा लगता है कि कुछ एक थैला है जिसमें पानी छुपा कर रखा हुआ है, झरझर झर बरसाते पानी। और वह बादल क्या करता है, बरसात के रूप में झरझर कर पानी बरसाता है। नहीं किसी की सुनते कुछ भी ढोलक ढोल बजाते बादल। और वह बादल जो है बच्चों, वह किसी का कुछ सुनता नहीं है, वह ढोलक ढोल बजाते। आप देखते होंगे जब बारिश होती है तो बादल से ढोलक के जैसे, ढोल के जैसे गरजने की आवाज़ आती है। लग जैसे कि घर में देखेंगे ना, अगल बगल में या पूजा पाठ होता है तो आ, लोग ढोल बजाते हैं ना, उसी तरह से बादल जो है ढोलक बजाते रहते हैं। ऐसा कवि को महसूस हो रहा है। मतलब जब बादल गरजते हैं तो कितना आवाज़ होती है ढोलक के जैसे, तो उस तरह का दृश्य उपस्थित हो जाता है और बहुत ही सुंदर लगता है। तो देखिए आगे कवि क्या कह रहे हैं, रह रह कर छत पर आ जाते फिर चुपके उड़ जाते। वह बादल क्या करता है, छत पर रह रह कर आ जाते हैं। मतलब जब आप छत पर जाएंगे तो ऐसा लगेगा कि बारिश हो रही है, और फिर थोड़ी ही देर में हवा चलेगी तो ऐसा लगेगा कि बारिश खत्म हो गई है, उड़ जाती है। इस तरह से हो जाता है। कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते, और कभी कभी तो वह बादल इतना जिद्दी बन जाता है कि इतना बारिश करता है, इतना बारिश करता है बच्चों कि नदी नालों में बाढ़ ला ले आता है। मतलब इतना पानी बरस जाता है कि नदी नाले सब भर जाते हैं और चारों तरफ ऐसा लगता है कि बाढ़ ही बाढ़ आ गया। बाढ़ मतलब चारों तरफ पानी ही पानी छा जाता है। फिर भी लगते बहुत भले हैं man ke bhole bhale badal. कवि कह रहे हैं कि इतना कुछ करने के बाद भी जो है बहुत ही भले लगते हैं बादल, ऐसे लगते हैं कि बहुत ही सीधे साधे हैं, वह तो कुछ करते ही नहीं हैं। मन के भोले-भाले बादल, लेकिन वह जो बादल है मन के भोले भाले हैं, बहुत ही सीधे साधे बादल हैं, कवि ऐसा कह रहे हैं। तो बच्चों आप पाठ समझ गए होंगे, मन के भोले-भाले बादल कितना सुंदर कविता है। तो आशा है बच्चों कि आपको यह पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों मैं नीचे इसका प्रश्न उत्तर दे रही हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।